ऑफिशियल WhatsApp में 24 घंटे online होते हुए पुराना last seen कैसे दिखाए बिना किसी ऐप के। जी हां दोस्तों, आपको कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना है। ऑफिशियल ऐप के अंदर, ऑफिशियल WhatsApp ऐप के अंदर आप किसी की भी साथ चैट कर सकते हैं, मैसेज को सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। अगर आपका दोस्त आपको कोई फोटो वीडियो सेंड करता है तो आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, लेकिन आप किसी को online दिखाई नहीं देंगे और आपका पुराना ही last seen दिखाई देगा, आपका last seen चेंज नहीं होगा। आप देख सकते हैं मेरे पास तीन मोबाइल है। मैंने यहाँ पर राहुल की चैट ओपन कर रखी है, यह है राहुल का मोबाइल और यहाँ पर आप देखेंगे राहुल का जो last seen दिखा रहा है दोस्तों थर्सडे दो बजकर तिरालीस मिनट, जबकि आज का दोस्तों जो दिन है वो है संडे का। यहाँ पर मैं आपको कैलेंडर ओपन करके दिखाता हूँ। कैलेंडर को मैंने ओपन किया, आप देखेंगे 25 तारीख है, आज संडे का दिन है, ठीक है। और यहाँ पर जो राहुल का last seen दिखा रहा है वो थर्सडे का दिखा रहा है 22 तारीख का। आप देखेंगे यहाँ पर तीसरा मोबाइल है, इसके अंदर भी last seen सेम दिखाई दे रहा है और इसमें भी जो last seen है सेम दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर last seen अपडेट हो चुका है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लेता हूँ राहुल का मोबाइल और इस मोबाइल को रख देता हूँ साइड में। अब हम यहाँ पर देखेंगे किस तरह से हम बिना online आए 24 घंटे बिना किसी ऐप के चैट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर ये सल्लू का मोबाइल है और यह है राहुल का मोबाइल, हम दोनों चैट करेंगे एक दूसरे के साथ, लेकिन जो तीसरा मोबाइल है इसमें अपडेट नहीं होगा last seen, ना ही इस मोबाइल में last seen अपडेट होगा, यानी कि पुराना ही last seen दिखाई देगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको अपने फोन में इंटरनेट को बंद कर देना है। अगर आप चाहते हैं पुराना last seen दिखाकर किसी के साथ चैट करना बिना online आए, तो आपको अपने फोन में पहले इंटरनेट को बंद करना है। आप चाहे मोबाइल डेटा यूज करते हैं चाहे वाईफाई, आपको उसे बंद कर देना है। उसके बाद आपको WhatsApp को ओपन करना है, जिससे भी आप चैट करना चाहते हैं उसकी चैट को ओपन करना है और आपको मैसेज टाइप करना है, मैसेज को सेंड कर देना है। मैसेज मैंने सेंड कर दिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको रिसेंट ऐप से WhatsApp को बंद कर देना है, ठीक है। WhatsApp को बंद कीजिए, इसके बाद आपको इंटरनेट को अपने फोन में ऑन कर देना है, ठीक है। जैसे ही मैंने इंटरनेट को ऑन किया तो आप देखेंगे यहाँ पर सल्लू को जो है वो मैसेज सेंड हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैसेज यहाँ पर आ चुका है, लेकिन जो last seen है दोस्तों पुराना ही दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, मैं आपको यहाँ पर मोबाइल उठा के दिखाता हूं तो आप देखेंगे last seen जो है पुराना ही दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही मोबाइल में आप देखेंगे सेम last seen दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैंने मैसेज सेंड कर दिया, यहाँ पर इस, इस बंदे को इसने मैसेज को रिसीव भी कर लिया, लेकिन जो तीसरा बंदा है उसको पता ही नहीं चला कि मैं online आया, क्योंकि मेरा last seen चेंज नहीं हुआ है और मेरा मेरा online स्टेटस शो नहीं हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर सल्लू ने मैसेज को रिसीव कर लिया। अब सल्लू जो यहाँ से मैसेज का रिप्लाई करेगा, अगर उसने मैसेज का रिप्लाई किया, ठीक है, मैसेज यहाँ से सेंड हो गया, मुझे मैसेज रिसीव भी हो गया, डबल टिक लग चुका है, ठीक है। अब मैसेज को अगर पढ़ना है आपको तो आपको क्या करना है, इंटरनेट को बंद कर देना है। इंटरनेट को बंद कीजिए, इसके बाद आपको WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp को ओपन करने के बाद आप चैट को ओपन करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर मैंने मैसेज को रिसीव कर लिया, लेकिन last seen चेंज नहीं हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं हम दोनों यहाँ पर चैट कर रहे हैं, लेकिन जो तीसरा बंदा है इसको पता ही नहीं चल रहा है, क्योंकि मेरा last seen पुराना ही दिखाई दे रहा है, मेरा online स्टेटस इस बंदे को दिखाई नहीं दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी बंदे को मैसेज सेंड कर सकते हैं, मैसेज को रिसीव कर सकते हैं बिना online आए और बिना last seen को चेंज किए। ठीक है, अब यहां पर मैं आपको एक और ट्रिक बता देता हूं। अगर आपका दोस्त आपको कोई फोटो वीडियो सेंड करता है तो फिर आप उसे डाउनलोड कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो आपको क्या करना है, अपने फोन में सबसे पहले इंटरनेट को बंद कर देना है। ठीक है, इंटरनेट को बंद करने के बाद आपको आना है WhatsApp की सेटिंग्स में। इसके बाद यहां पर आपको आना है स्टोरेज एंड डेटा में। इसके बाद यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी विन यूजिंग मोबाइल डेटा। अगर आप मोबाइल डेटा यूज करते हैं तो आपको यहां पर ये सभी सेटिंग को टिक कर देना है। इस तरह से अनटिक होगा तो आपको इस तरह से टिक करके ओके कर देना है। अगर आप वाईफाई यूज करते हैं तो यहां पर भी आपको इसे टिक करके ओके कर देना है। इतनी सेटिंग आपको करना है, WhatsApp को बंद कर देना है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर फोटो सेंड करता हूँ इस मोबाइल से और आपको दिखाता हूँ किस तरह से यहाँ पर फोटो डाउनलोड भी हो जाएगा और यहाँ पर पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, यहाँ पर ये फोटो आ गया, फोटो को मैंने सेंड किया। ठीक है, यहाँ पर फोटो सेंड हो गया। ठीक है, फोटो सेंड हो गया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने फोन में इंटरनेट को ऑन कर लेना है। इंटरनेट को आपको ऑन करना है। इंटरनेट यहाँ पर मैंने ऑन किया तो आप देखेंगे यहाँ पर इस फोटो पर जो सिंगल टिक आ रहा है वो अभी यहाँ पर डबल टिक में बदल जाएगा। अभी यहाँ पर सिर्फ सिंगल टिक दिखाई दे रहा है। ठीक है, अभी यहाँ पर डबल टिक आ जाएगा। यहाँ से हम बैक आते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर डबल टिक आ गया। ठीक है, फोटो यहाँ पर मुझे रिसीव हो चुका है, फोटो डाउनलोड भी हो गया है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आप इस फोटो को दो तरीके से देख सकते हैं। या तो आप गैलरी को ओपन कीजिए, गैलरी को ओपन करेंगे तो फोटो यहां पर आपको डाउनलोड देखने के लिए मिल जाएगा। फोटो आपने देख लिया, last seen चेंज नहीं हुआ। अगर आप WhatsApp के अंदर देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इंटरनेट को बंद करना है। अब आपको WhatsApp को ओपन करना है, चैट को ओपन करना है। आप देखेंगे फोटो डाउनलोड हो गया। इस बंदे ने मुझे फोटो सेंड किया, मैंने फोटो को डाउनलोड कर लिया, लेकिन आप देखेंगे मेरा last seen चेंज नहीं हुआ है, पुराना दिखाई दे रहा है। हमने एक दूसरे को फोटो सेंड किया, फोटो देख भी लिया, तीसरा बंदा जो है उसको कुछ पता ही नहीं चला। ठीक है, अगर तीसरा बंदा भी आपको मैसेज करता है ना तो मैसेज आपको रिसीव होगा और आप उसे देख लेंगे। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं इस फोटो पर मैं कुछ रिएक्शन दे देता हूं। यहां पर ये मैंने यहां पर हार्ड इमोजी सेंड कर दिया। यहां से हम कर देते हैं WhatsApp को रिसेंट ऐप से क्लोज और यहां पर हम चालू कर देते हैं इंटरनेट को। तो आप देखेंगे यहां पर रिएक्शन चला भी जाएगा और यहाँ पर जो last seen है वो चेंज नहीं होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं रिएक्शन यहाँ पर आ गया, लेकिन last seen चेंज नहीं हुआ, इस बंदे को पता ही नहीं चला। अगर ये बंदा आपको मैसेज करता है, जैसे कि यहाँ पर तीसरे मोबाइल से हम मैसेज कर लेते हैं, मैसेज यहाँ पर सेंड हो गया, रिसीव भी हो गया। ठीक है, इंटरनेट को बंद कीजिए, WhatsApp को ओपन कीजिए, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा किस किस ने आपको मैसेज किया है। यहाँ पर मैसेज को हमने इसके पढ़ लिया, लेकिन इस बंदे को भी पता नहीं चला क्योंकि last seen पुराना ही दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप WhatsApp पर last seen को छुपाकर या last seen को पुराना दिखाकर किसी के भी साथ 24 घंटे चैट कर सकते हैं, WhatsApp पर online होते हुए पुराना last seen दिखा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।